नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? electrical Friendly चैनल में आपका स्वागत है। ये चैनल में आप electrical Substation, प्रोटेक्शंस और काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ें आप आसानी से और इजीली लैंग्वेज में आप सीख पाओगे। आइए शुरू करते हैं। आज का हमारा एक नया सब नया सब्जेक्ट है plug setting multiplier, जो Relay के अंदर काफ़ी यूज़ में होता है और काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। एक numerical relay हो या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Relay हो, कोई भी Relay हो, plug setting multiplier बहुत ही अहम चीज़ है। जैसे कि मेरे Relay के एल्गोरिदम वाले वीडियो में मैंने बताया था, अगर आपने नहीं चेक चेक किया है तो एक बार चेक कर लीजिए कि Relay का एल्गोरिदम कैसे काम करता है। वो मैंने एक इंडिविजुअल वीडियो उसका उसके लिए बनाया था, आप चेक कर सकते हैं आ, मेरे ये इसी चैनल में। तो Relay एक्चुअली काम कैसे करता है तो हम ब्रीफली इसका इसके बारे में देख लेते हैं। तो Relay के अंदर डीसी सप्लाई हमें देना होता है, वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसको एसी या डीसी दोनों में से किसी एक सप्लाई से हम चला सकते हैं। डीसी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि डीसी के बैटरी से हम बैकअप की ओर से हम डीसी सप्लाई देके Relay को चला सकते हैं। एसी का कोई बैकअप नहीं होता है, एसी सप्लाई चला जाता है तो Relay भी बंद हो जाएगा, तो हमें protection system हमारा ऑपरेट नहीं होगा। उसके बाद हमने बात किया था कि input बहुत ही अहम चीज़ है कि करंट और वोल्टेज दोनों चीज़ हमें Relay को देना होता है। कई कई Relay को दोनों चीज़ देना होता है, कई Relay को सिर्फ करंट देना होता है, कई Relay को सिर्फ वोल्टेज देना होता है। डिपेंड है कि कौन सा Relay है, पर बेसिकली inputs हमें देना होता है, एनालॉग इनपुट्स जिसको हम बोलते हैं कि करंट या वोल्टेज, जिसके जिसके बाद Relay खुद समझता है कि सिस्टम क्या चल रहा है, सिस्टम कैसे काम करता है। और उसके बाद जो आज का हमारा topic है plug setting. Plug setting multiplier relay के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। Plug setting के हिसाब से Relay खुद उसका एल्गोरिदम डिफाइन करके हमें क्या देता है, output देता है। नेक्स्ट है टाइम सेटिंग, उसके बारे में मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा इसके बाद। तो पहले हम समझते हैं plug setting multiplier, और plug setting multiplier के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं, कैसे काम करता है, कौन से कौन से पैरामीटर्स हैं जो plug setting multiplier को Relay के साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स का रोल डिफाइन करता है। एक्चुअली plug setting multiplier जो है वो वर्ड कहाँ से आया है, तो वो वर्ड आया है हमारे पुराने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Relay. हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Relay जिन्होंने देखे होंगे उनको पता है कि एक प्लग यहाँ पे एक प्लग शो कर रहा है, देखो आप यहाँ पे शो कर रहा है एक प्लग, ठीक है। ये प्लग क्या काम कर रहा था, तो ये प्लग क्या काम कर रहा था कि ये टर्न्स को बदलने के लिए यूज़ किया जाता था कि जैसे हम चेंज करेंगे तो उसके हिसाब से उसकी जो ऑपरेटिंग कॉइल है उसके नंबर ऑफ टर्न्स क्या होंगे, चेंज होंगे। तो इसको बोलते थे प्लग। तो यही वर्ड का यूज़ करके जो हमारा जो Relay का जो फंडामेंटल है उसमें ये प्लग का जो डेफिनेशंस है वो वहाँ से एक्चुअली आया है। तो यही फंडामेंटल्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Relay का जो है वही सेम फंडामेंटल आगे न्यूमेरिकल रिलेज में भी कन्वर्ट हुआ है। Plug setting मल्टीप्लायर्स के अंदर उसका जो डेफिनेशन है वो क्या है कि वो डेफिनेशंस इसके बारे में हम, हम डीपली बात करेंगे, बस इंडिविजुअल पैरामीटर्स के बारे में हम बात करेंगे, बट अभी के लिए plug setting multiplier जो है उसका जो डेफिनेशंस है वो क्या है कि Relay के अंदर जो करंट जाएगा I relay divided by relay का जो plug setting हम जो डिफाइन करेंगे, ये दोनों मिला के जो कॉम्बिनेशंस बनता है वही है plug setting multiplier. अब Relay के अंदर जो करंट जाएगा उसका जो डेफिनेशंस है, उसका जो पैरामीटर्स है उसमें क्या आएगा, उसमें आएगा fault करंट जो पास होगा Relay के अंदर से, क्योंकि हमने Relay को सीटी दिया है तो Relay भी खुद सेंस करेगा कि कितना करंट यहाँ Relay के अंदर से जा रहा है, और हमारा जो सीटी रेशियो, ये दोनों मिला के Relay का करंट एक डिफाइन होगा। मान लो कि एक सीटी है और एक Relay है, तो हमें इंडिविजुअल पैरामीटर्स को समझते हैं थोड़ा। सबसे पहले सीटी रेशियो, तो हमें पता है, जिनको नहीं पता उनको मैं समझा दूं कि Relay के अंदर एक प्राइमरी होता है, ये जो है हमारा प्राइमरी है, इसको हम प्राइमरी का पी बोलता हूँ मैं, और यहाँ से है वो सेकेंडरी है। तो मान लो कि यहाँ से 300 एम्पियर जा रहा है तो सेकेंडरी में हमें मिलेगा 1 एम्पियर सपोज, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये प्राइमरी टू सेकेंडरी का कन्वर्जन हुआ। अब जो Relay है वो सिर्फ सेकेंडरी लैंग्वेज समझता है, वो उसको प्राइमरी लैंग्वेज समझ में नहीं आती है, तो हमें उसको सेकेंडरी देना है, प्राइमरी हम Relay को नहीं देते हैं, ठीक है। तो वो सेकेंडरी वन एम्पियर Relay में जाएगा तो Relay ये समझेगा कि 300 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो सीटी रेशियो जो है वो Relay के अंदर हमें डालना पड़ता है कि जो भी है वो 300 600 जो भी सीटी रेशियो, सीटी का रेशियो हमारा है सिस्टम का, जो जहाँ पे हम Relay यूज़ कर रहे हैं, वो Relay जो सेटिंग्स हैं वो Relay के अंदर हमें अंदर डालना पड़ता है। तो ये 300 का सेटिंग्स हमने डाल दिया, ओके। नेक्स्ट आएगा fault करंट। अभी मान लो कि यहाँ पे 300 एम्पियर का सीटी है, 300 बाई एक का, और यहाँ पे 3000 एम्पियर फ्लो हो रहे हैं, तो ऑब्वियसली सेकेंडरी में कितना आएगा, 10 एम्पियर आएगा, ठीक है। तो 10 एम्पियर जो है वो Relay के अंदर हमें फ्लो होता हुआ मिलेगा। तो Relay के अंदर 10, 10 एम्पियर जब जाएगा तब Relay खुद ऐसा समझेगा, वो प्राइमरी में कन्वर्ट करेगा, तो वो उसको पता चल जाएगा, जाएगा कि 3000 एम्पियर्स मेरे फ्लो हो रहे हैं, तो it's kind of fault.
तो इसको हम fault करंट के नाम से हम जानते हैं। उसके बाद तीन वर्ड्स हम काफ़ी यूज़ में आते हैं Relay के अंदर। पहला आता है plug setting, दूसरा पिकअप करंट और तीसरा है ऑपरेटिंग करंट। ये तीनों का से मतलब सेम ही है। Plug setting बोलो या फिर पिकअप करंट बोलो या फिर ऑपरेटिंग करंट बोलो। अभी यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, समझते हैं इसके अंदर। मान लो कि मैंने Relay का plug setting है या फिर पिकअप करंट है वो हंड्रेड परसेंट रख दिया, हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट का मतलब क्या हुआ कि तीन सौ एम्पियर पूरे मैंने इस, इसके Relay को डिफाइन कर दिए हैं। किस लिए? कि Relay को समझाने के लिए कि भाई 300 एम्पियर तक तुझे कुछ नहीं करना है, 300 एम्पियर तक तुझे स्टैंड बाई रहना है, कुछ ऑपरेट ऑपरेशन करना नहीं है। जैसे ही 300 एम्पियर के ऊपर जाएगा, 100% से ऊपर जाएगा, मान लो कि 120% एम्पियर्स Relay में से फ्लो हो रहे हैं, 120% मीन्स की 360, ठीक है, 360 एम्पियर्स मान लो कि Relay के अंदर से फ्लो हो रहे हैं, तो वो 120% के हिसाब से Relay काउंट करेगा तो 120% होगा, तो Relay ऑपरेट हो जाएगा। तो ये जो पिकअप सेटिंग है, plug setting है, ऑपरेटिंग करंट सेटिंग है, वो Relay के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Relay उसके हिसाब से डिसीजन डिसीजन लेता है। मान लो कि मैंने 50% रख दिया यहाँ पे ये plug setting, तो Relay 150, 300 का 50% मीन्स कि 150, 150 एम्पियर पे ही Relay मेरा जो है वो ऑपरेट हो जाएगा, ठीक है। और ऑपरेट होगा तो उसका जो output कॉन्टैक्ट है वो क्या होगा, एनसी होगा। एनसी मीन्स कि नॉर्मली क्लोज, ठीक है। Relay का जो कॉन्टैक्ट्स हैं नॉर्मली ओपन होते हैं, मीन्स कि ओपन होते हैं, पर जब Relay ऑपरेट होता है तो उसके जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो क्या होते हैं, क्लोज होते हैं। तो पिकअप करंट, ऑपरेटिंग करंट और plug setting तीनों का मतलब सेम ही है। वो डिफाइन करता है Relay की पिकअप कैपेसिटी, Relay कितने कितने एम्पियर पे Relay अब स्टार्ट होगा, अपना Relay का टाइमर स्टार्ट होगा, ठीक है। I relay, I relay means कि Relay के अंदर से कितना करंट जा रहा है, ठीक है, वो हमें पता होना चाहिए। उसके हिसाब से plug setting multiplier का डेफिनेशन बनता है। तो Relay के अंदर कितना एम्पियर जा रहा है वो देखने के लिए हमारे पास इक्वेशन था कि आई Relay कब मिलेगा, तो fault current divided by C T ratio. जो भी fault करंट जाएगा इसके अंदर से उसका डिवाइडेड बाय सी टी रेशियो करेंगे तो हमें आई Relay का जो है वो पैरामीटर्स मिलेगा। हम यही पूरा जो अंडरस्टैंडिंग है उसको हम समझेंगे एक एग्जाम्पल के थ्रू। मान लो कि मेरा एक plug setting है one ampere, one ampere means कि हंड्रेड परसेंट। ये दूसरा एक, एक लैंग्वेज है। Relay के अंदर कभी-कभी कोई Relay में हम हंड्रेड परसेंट रखते हैं, कोई Relay ऐसे होते हैं जिसमें one two three point five point point twenty five उसके हिसाब से हम रखते हैं। कई Relay पे हम ट्वेंटी फाइव परसेंट रखते हैं। सबका मतलब एक ही होता है, ठीक है। पर ये क्या है कि Relay का जो डेफिनेशंस है, Relay के जो मैन्युफैक्चरिंग जो है उसके हिसाब से ये चेंज होता रहता है, मॉडल के हिसाब से, कंपनी के हिसाब से, बट सबका मतलब जो है वो सेम ही रहता है। तो यहाँ पे हमारा जो plug setting है वो है वन एम्पियर। सीटी रेशियो हमने डिफाइन किया है, मान लो कि 300 एम्पियर है और हमारा जो fault करंट जाएगा वो मान लो कि 3000 एम्पियर, 3000 एम्पियर उसमें से जा रहे हैं। तो हमारा plug setting multiplier क्या होगा? तो हमारा जो इक्वेशन था वो हमें पता ही है कि पहले हमें क्या डिफाइन करना पड़ेगा, Relay के अंदर से जो करंट जा रहा है वो हमें पहले डिफाइन करना पड़ेगा। तो वो इसका इक्वेशन क्या था, तो fault करंट जो पास हो रहा है Relay के अंदर से, तो वो क्या था, 3000 एम्पियर, तो 3000 रख दिया हमने। उसके बाद हमारा जो सीटी रेशियो था वो क्या था, थ्री थ्री हंड्रेड बाई एक, मीन्स की थ्री हंड्रेड, ठीक है, थ्री हंड्रेड बाई एक, एक की वैल्यू कुछ नहीं है तो थ्री हंड्रेड, तो इसका जो टोटल हुआ वो कितना हुआ, टेन। तो हमारा जो Relay के अंदर जो करंट जाएगा सेकेंडरी के हिसाब से वो कितना जाएगा, टेन एम्पियर। ओके, अभी इसको हम मान लो कि प्राइमरी में कन्वर्ट करना है, ठीक है, तो इसको CT ratio multiply by CT ratio कर दो प्राइमरी का, तो हमारा एक्चुअल fault करंट मिल गया हमें थ्री थाउजेंड, ठीक है। तो ये Relay जो है वो सेकेंडरी लैंग्वेज समझता है, तो सेकेंडरी input हमने यहाँ पे डिफाइन किया है। उसके बाद आएगा plug setting multiplier का एक्चुअल वैल्यू। तो उसके लिए हमारी डेफिनेशंस क्या है कि हमारा जो आई Relay है, Relay के अंदर से जो करंट जा रहा है डिवाइडेड बाय जो plug setting हमने डिसाइड किया है। तो plug setting हमने क्या किया है, वन एम्पियर, तो टेन बाय वन यानी कि टेन, तो हमारा जो plug setting multiplier हुआ वो हुआ टेन। आइए एक और एग्जांपल के साथ यही चीज़ हम समझते हैं। यहीं पे सेम इक्वेशन है बट यहाँ पे सीटी है वो चेंज है। यहाँ पे 300 बाय फाइव की सीटी है, अगले जो एग्जांपल था उसमें 300 बाय वन था। तो यही इक्वेशन हमारे पास है। पहले हम डिफाइन करते हैं Relay का करंट जो Relay के अंदर से पास होगा, उसके लिए fault करंट तो कितना है, 3000 है, और सिटी रेशियो यहाँ पे 300 बाय फाइव है, तो 300 डिवाइडेड बाय फाइव मीन्स की पाँच ऊपर चला गया, तो 300 बाय फाइव तो 3000 इंटू फाइव मीन्स की 550 एम्पियर सेकेंडरी करंट Relay के अंदर से पास हो रहा है। और यही वैल्यू के साथ हम plug setting multiplier हम डिफाइन करेंगे तो आई Relay जो हमारा वैल्यू हुआ वो कितना हुआ, 50, और जो plug setting था वो कितना था, वन एम्पियर। तो इसके हिसाब से हम हमने plug setting multiplier हमने किया। तो जो plug setting multiplier है वो हमारा Relay का पिकअप डिफाइन करता है, टाइम नहीं। Relay का ऑपरेटिंग, Relay को कब ऑपरेट होना है, कब स्टार्ट होना है, क्योंकि Relay के अंदर एक टाइमर होता है, ठीक है। तो वो टाइमर जो होता है वो स्टार्ट होगा और जब उसका जो टाइम सेटिंग जो हम, हमारा जो नेक्स्ट मैं मैं जो लाऊंगा मेरा वीडियो, उसमें मैं टाइम सेटिंग multiplier के बारे में बात करेंगे। बट फ़िलहाल मैं ये बताऊं आप दूँ आपको शॉर्टली कि जो ये जो plug setting का जो वैल्यू आया वो किसके लिए है, Relay को स्टार्ट करने के लिए, Relay को पिकअप करने के लिए, Relay को Relay का टाइमर ऑन करने के लिए। और वो टाइमर कब तक ऑन रहेगा, जब तक हमारा टाइम सेटिंग हमने डिफाइन होगा तब तक। आपके लिए एक होमवर्क है, ये आप कैलकुलेट करें और इसका जो आंसर है वो आप comment सेक्शन में डालें, ठीक है। जो भी जिसका भी सही होगा उसको मैं अप्रिशिएट करूँगा, उसका नाम मैं उसको comment में अप्रिशिएट करूँगा, ठीक है। आने वाले बहुत सारे वीडियोस मैं लेके आऊँगा जिसमें आपको बहुत सारे केस स्टडीज़ भी मिलेंगे। मैं मेरे पास बहुत से मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ, मेरे पास जो भी केस स्टडीज़ हैं, ट्रांसफार्मर्स हैं, प्रोटेक्शन साइड हैं, कुछ फेलियर्स हैं, उसको कैसे रेक्टिफाई करते हैं, बहुत सारे मेरे पास केस स्टडीज़ भी हैं और काफ़ी मेरे पास जो है वो मैंने रेडी रेडी मैं कर रहा हूँ, तो वो सब आपके लिए मैं लेके आऊँगा बहुत ही शॉर्टली। इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स को और, और जो भी आप शेयर कीजिए और मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you, thank you very much. Keep learning, keep growing. अगर आपको कोई भी क्वेश्चंस हैं, कमेंट्स हैं, कोई भी किसी भी टाइप का आपको कुछ पूछना है डायरेक्टली तो आप मेल कर सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल सकते हैं, ठीक है। Keep learning, keep growing. Thank you, thank you, bye bye.